नमस्कार दोस्तों वारानसी जिसे पूरे भारत की धारमेक आध्यात्मिक तथा सांस्कृतिक राजधानी के रूप में जाना जाता है इसी वारानसी को अब वारानसी रिंग रोड का तौफा मिलने जा रहा है आज के इस वीडियो में हम आपको वारानसी रिंग रोड की लेटिस्ट अपडेट्स के बारे में बताएंगे जैसे रिंग रोड कब तक चालू हो जाएगा तथा गंगा नदी पर 1.651 किलोमीटर का ब्रेज कब तक पूरा होगा इसके इलावा रिंग रोड में क्या क्या खासियत होगी और इसके बन जाने पर पबलिक को कितना फाइदा होगा इन सभी टपिक पर आज के इस वीडियो में आपको डिटेल में बताएंगे स्वागत है आप सभी का important fact की एक और interesting वीडियो में दोस्तो अगर आप हमारे इस वीडियो को वारानसी से देख रहे हैं तो हमें comment box में जरूर बताएं कि आप इस रिंग रोड के बन जाने का कितनी बेसवरी से इंदिजार कर रहे हैं अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को like और चैनल को subscribe करना ना बूलिएगा चलिए वीडियो सुरू करते हैं दोस्तो जैसा कि आप सभी चानते हैं कि वारानसी रिंग रोड तीन फेस में बन रहा है जिसमें से phase 1 और phase 2 का कार तैस समय से पूरा भी हो चुका है परंतु phase 3 के कार में थोड़ा अधिक समय लग रहा है जहां पहले रिंग रोड को मार्च 2022 में ओपिन करना था परंतु किसी कारण वस यह कार समय से पूरा नहीं हो पाया और अब इस रिंग रोड की एक लैन को नमंबर 2022 तक ओपिन करने का लक्ष बनाया गया है इस बड़ी मियाद के दर्मियान गंगा नदी पर बन रहे फोर लैन पुल का वन वे बन कर तयार हो जाएगा इसके बाद बाहान इस वन वे से फर्राटा भर सकेंगे हालाकि संपूर गंगा नदी पर फुल जो 1.651 किलोमीटर लंबा बन रहा है उसका पूरा कार मार्च 2023 तक पूरा होने का हनुमान बताया जा रहा है यह है रिंग रोड राजा तालाब में कोलकाता से दिल्ली तक जाने वाले नैसनल हाईवे हरुआ में वारानसी लखनू नैसनल हाईवे, लमाई के आंगे, पांडेपुर मार्च पर वारानसी आजमगर नैसनल हाईवे और चिरई गाओं में वारानसी गुरकपुर नैसनल हाईवे को जोड़ेगा वही चंदौली में लॉंदा जहासी में नेशनल हाईवे में मिलने वाले रिंग रोड से चंदौली के साथ ही बिहार जारखंड पश्चिम मंगाल सहेद पूरवत्तर के अन राज्जों से आने वाले बाहन भी इस रिंग रोड के जरिये सहर में बिना प्रवेश किये आजमग हो जाएगी करीब 29 किलोमीटर लंबा फेज 3 का कार तेज गती से चल रहा है कारदाई कंपनी गयमन ने इसके निर्मार के लिए संसाधन भी बढ़ा दिये हैं संधा में फेज 1 को जोडते हुए चरई गाव ब्लॉक से होते हुए भवन पुरवा तक 8 किलोमीटर सड़क पर दो वे होगे जिसमें से एक से आना वा दूसरे से जाना होगा पुल की चोड़ाई 25 मीटर की होगी इसके इलावा फूरयले में रोड टू वे का होगा मे की चोड़ाई 12 मीटर होगी इस। फूरय मीटर चोड़ली दोनों और सल्वे सोरविश युगग वह दाई मीटर के तीसरे फेस का काम चरहिगाओं से भवन परवा तक सर्विस रोड मुख सड़क और तीन स्थानों पर अंडर पास बन चुगा है अगर इसी रफ्तार से कार चलता रहा तो नवंबर 2022 तक रिंग रोड का कार पूरा हो जाएगा और गंगा नदी पर भी पुल का कार मार्च 2023 तक पूरा हो जाएगा दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही मिलते हैं किसी नई वीडियो में इंट्रेस्टिंग इन्फॉर्मेशन के साथ जब तक आप वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा तब तक के लिए धन्यवाश्या